हेलो दूस्तो नमस्कार इसम किसी चानल में मैं आप सिबलंका दिल से बहुत-बहुत स्वायत करता हूँ सो मल्टीबल खबरे कवर करने हैं मल्टीबल स्टॉक से रिलेटेड तो चलिए स्टार्ट कर लेते सबसे पहले JSW Energy के साथ JSW Energy आज की दिन तो देखा गया केवल 0.5% ही आपे बागाए ठीक है और अल देखा गया तो कंपनी बिजनेस पॉंट अफिस से तो काफी अच्छे रिसेंटली मैंने इसे रिलेटेड बिजनेस से रिलेटेड वीडियो भी कवर यहापे किया था कि नॉर्मल देखा गया तो थर्मल से रिलेटेड ही पावर सेग्मेंट में ही कंपनी काम करती है बट धिमे धिमे करके क्या करने वाले अपने बिजनेस को यहापे रिनेवल इनरजी के और शिफ्ट यहापे करने वाले है ठीक है ओविसली इसके लिए इनको काफी ज़्यादा टाइम भी आपे लगेगा उन्होंने बताया भी है कि 2030 तक वो कितना कितना टार्गेट अच्छीव करने हैं आपे चाते है JSW Energy के अगर हम लोग बात करें तो SJVN यह भी आप सभी लोग को कमपनी पताई होगी तो इन दोनों के बीच में हम लोग को PPA sign होते वे देखने को आपे मिल चुका है Power Purchase Agreement PPA की बात करें तो So definitely इसी चीज़ के चलते हम लोग के परफर्मस अच्छा गासा देखने को आपे मिल रहा है अगर हम लोग बात करें तो यह जो प्रोजेक्ट है वो आम लोग को राजस्तान में फिलाल तो देखने को मिल रहा है इस प्रोजेक्ट के अगर बात करें तो लगबग 24 मंत का यह प्रोजेक्ट हम लोग को फिलाल तो देखने को आपे मिल रहा है इस चीज़ के चलते हैं जो आउटकम निकल कर आएगा वो somewhere around 3.5 गीगावेट solar capacity से related data हम लोग को देखने को मिल जाएगा अगर हम लोग बात करें यहापे डेफिनेटली JSW energy business point office है एक काफी अच्छा बिजनेस हम लोग को देखने को मिल जाते हैं अगर आप renewable energy के पर ज्यादा focus रखते होंगे तो next बात करें दोस्तो तो unominda yes unominda की बात करें आज के दिन भी आप देख सकते हो साड़े चार पसेंट या फिर पहुने पाँठ पसेंट के आसपास भागते वे देखने को आप ए मिल चुका है पैके अन्छे मिंदा की कानी में हम लोग में हमेश्य आप लोग बार बार हूँ मतलब आप देख सकते हैं अभी पाच साल का डेटा आपको कैसा नजर आएगा छेसो पसंट साड़े छेसो पसंट ठीक है बट यह ऐसे रिटन्स नहीं बनते इसके पहले multiple time यह company यहापे crash यहापे हो चुकी है ठीक है 10-10 साल से जादा है हम लोगों ने इसको यहापे at least मैंने तो यहापे इसको hold यहापे करके रखावा है क्योंकि business अच्छा लगा था and जैसे कि आपको पते 10 साल में covid भी आ गया बड़ी बड़ी चीज़े आ गये company 40-50% तक crash हो गया यह मैं बार बार आपको इसलिए highlight करके बताता हूँ क्योंकि अगर आप किसी भी company को किसी भी share को long term hold करनी की बात यहापे कर रहे हो और उसके पीछे अगर आपका buying reason business नहीं है तो फिर वो long term holding नहीं होगी क्योंकि जब वो गिरेगा तब आप वहापे क्या करना ही आपको जाओगे तो फिर वो मुश्किल होने वाला है क्योंकि बहुत आपकी tough exam ली जाएगी लंबी होदी में ठीक है अगर मैं आपको यहापे roughly भी data दिखा दू तो बीच-बीच में रेखे यहापे भी थोड़ा बहुत यहापे गिरा था कितना गिरा था roughly अगर मैं चेक भी कर ल प्लास इस कौन सा हाँ वो पाच चक्रवाला ठीक है वो आपको हजम करना ही पड़ेगा भाई वो बात ठीक है अगर आप सिर्फ वीडियो को देखकर अगर सुनकर मतलब छोड़ रहे होंगे तो फिर कोई फायदा नहीं भाई उसको implement भी करना है टाइम लगता है इन क्योंकि market का nature है वो तेजी दिखाएगा consolidation दिखाएगा extreme तेजी दिखाएगा गिरावट दिखाएगा extreme गिरावट दिखाएगा और इन पाच सिन्यारियो में अगर देखा गया usually हमनों को क्या करना होता है गिरावट को ही manage करना होता है कि भाई तू क्यू गिर रहा है वो बत रिकवरी होगी तो तुम भी रिकवर कर जाओगे तो यह इस प्रकार की चीज़े देखना काफी important यहापे रहता है यह boring चीज़े नहीं करोगे तो फिर कैसा होगा फिर ठीक है तो जब तक बादर मज़े कर रहा है आप जबरदस यहापे भाग रहा है तब तक बने रहोगे तो यह theory भी आप लोगों को अच्छी तरह की से समझ में आपे आना चाहिए नेक्स अगर हम लोग आपे बात करेंगे आगे बढ़ लेते हैं दीपक नाइटराइट से रिलेटर तो दीपक नाइटराइट भी business point office अगर देखा गया काफी अच्छी company chemical segment में जुड़ी है down cycle तो कभी ना कभी आते रहेगा कोई telegram नहीं आने वाले आपको कि भाई मैं अभी down cycle में आपे जाने वाला हूं करके ऐसा कुछ नहीं कुछ ना कुछ बाने बादर में चलते रहते हैं ठीक है इतना ज़्यादा माथा पोड़ी नहीं करने का मैंने का आप लोग आप लोग ठीक है बिजनेस देखने का बिजनेस अच्छा लगता है तो उसको खरीदने से रिलेटेड विचार करने का और लंबी अवदे के लिए होल्ड करके बैड़ जाने का वो कब भागेगा हमें नहीं पता ठीक है बड़ जब भागेगा काफी अच्छे रिटन्स बन जाते हैं उनो मिंडा भी दो-दो-तीन-तीन साल बीच में बिलकुल भी नहीं भागा था ऐसा डेड़ था ऐसा ठीक है बट जब भागा तो रिटन्स बन गए ठीक है मार्केड भी आप इंडेक्स लेवल पर देखो न 18,000 पर हम लोग कितने सालों तक अटके हुए थे और अभी 24 कितना इजीली मतलब फट-फट-फट-फट चला गए अभी तो 25 की भी बात स्टार्ट हो गई तो ये चीज़े रहते हैं तेजी में पता ही नहीं चलता है कि कितना फास्ट रिकावरी हो रहा है ठीक है बट वो जैसे मैं बोलता हूँ ना 250 डेज में से 230 दिन पिटाई होती है फिक लिमिटेड टाइम के लिए ही तेजी रहेगी ठीक है तो उस चीज के लिए क्या करना पड़ता है आपको एक गिरावट वाले दिनों में टिकना है आपे आना चाहिए ठीक है टफ डिलेवरी जाएंगी वापे आपको खिलना पड़ेगा ठीक है पीच चोड़ने का नहीं हो गया उसके बाद देखे यह तो गिरावट होगी तो यह तो चीज यहापे चलने ही वाली है नेक्स अगर हम लोग यहापे बात करेंगे दोस्तों तो यहापे जी आरे सी बहुत अच्छा है यहापे कर रहा था ठीक है देन कोचिन शीपियार भी बहुत अच्छा कर रहा था पात साल एब दम रोकेट की तरह है चलती वे देखने को मिल रहे सरकार से जुड़ी वी कंपनिया डिफेंस सेग्मेंट से कंपनिया काम करती है और 21 मिलियन डॉलर का इनको ओर्डर मिल चुका है बट यह ओर्डर सिर्फ 21 मिलियन डॉलर का कंसिडर मर्द करना यह एक बहुत जाला कि यह मतलब आप इसको एक्सपोर्ट टाइप भी कंसिडर कर सकते हो तो आप एक्सपोर्ट करने के लिए जाओगी इस प्रकार की चीजे तो आपके लिए तो कितना बड़ा दुनिया तो कितनी बड़ी है ठीक है मैं HL से रिलेटर भी यह वीडियो बार-बार कवर कर होते रहते हैं HL में मैं क्या बोला आपको कि HL के लिए वो सब दीन सबसे बड़ा दीन होगा जब HL अपना फाइटर जेट एक्सपोर्ट करना स्टार्ट करेगा ठीक है तो यह जो चीजे रहती है वो मतलब आपके लिए दुनिया मतलब कितना ग्रोथ का मिल चुके अगर प्रोजेक्ट अगर उनको अच्छा लगा कॉलिटी अच्छी लगे होगी तो डेफिनेटल वो ऐसे और भी मल्टीपल ओर दे सकते इसकी चांसेस बढ़ चुके है ठीक है तो इसलिए हम लोग यहापर कह सकते हैं कि कि किस मिलियन डॉलर का यह ओर है बट ज जाएगा नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे दोस्टो तो नेवी की बात होती है द्या उसी के साथ-साथ मतलब सिप्स की बात होती है ओरर काրेट के अप्रेड करना है ठीक है तो ऐसा नहीं होता ही कि एक बार यहां वर्पे चीजे बनाली बंसलिए क्." मैंने आप लोगों को क्या बता था कि यह fighter jets बनाते भी है और उसका repairing, maintenance, overhauling time to time करना पड़ता है भाई उससे भी यह भरपूर पैसा कमाते है ठीक है तो यह चीज भी आप लोगो समझ में आपे आने चाहिए ठीक है अगर export करना अगर वो start कर दिये तो वो next level पे चला जाएगा दैन अगर हम लोग बात करेंगे तो IEX की, IEX अगर देखा गया, company तो बुरी है आपे है नहीं ठीक है, company अच्छा है हम लोगो देखने है आपे मिल रहा है, अगर भविश हमें अगर देखा गया, energy exchange के उपर अगर green वाली भी अगर चीजे trade अगर होने लगे तो और भी अच market coupling से related अभी आगे क्या होगा, अभी तक कोई भी official खबर नहीं है, जो लोग रोज comment section में पूछते सर क्या market coupling हटेगा, seriously मुझे नहीं पता, वो तो सरकार का approach क्या है वो देखना पड़ेगा, ठीक है तो शिवरात सिंग जी चौहान, I guess, वो अभी हम लोगो यहापे power ministry में दे आप वोट किया था, तो वो देखना एक important, interesting point यहापे रहेगा, अगर वो कहते हैं कि हम इसको reconsider करेंगे करके तो अच्छी बात है, बड़ अगर वो यह कहते हैं नहीं नहीं, हम भी market coupling को ही support करते, तो वापस यह stock फिर तो बहुत ही नीचे आपे आ सकते है, विकोज जो अभी point की बात करेंगे, तो if but वाला point है, if but मतलब अगर ऐसा हुआ, तो यह वो चीज़े हम लोगों को देखने को मिलेंगे, अगर मगर मतलब क्या, geofinance and zomato, इनके लिए अच्छी ख़बर हम लोगों को देखने को मिल सकते हैं, मतलब अभी report के जरी ख़बर यहापे सामने आ र हो सकते हैं, अगर वो derivative में add हुए, future and option में add हुए, तो nifty 50 के भी बहुत strong दावेदार हैं, जो की nifty 50 में entry भी मार सकते हैं, क्योंकि अगर देखा कि 6 criteria रहते हैं, nifty 50 में आने के लिए यह 5 फुल्फिल कर रहे हैं, एक नहीं कर रहे हैं, कौन सा derivative वाला, तो अगर यह derivative में आ JFS and Zomato, तो nifty 50 में ही, उनके ही आने के chances काफी ज़्यादा हैं, तो इससे अच्छी बात क्या होती है, business level पे तो कोई change नहीं होगा, business तो जैसा कर रहे हैं, वैसा ही है, हाँ, बट इसमें अच्छी बात यह होगी, कि index level पे जो पैसा जो जाता है, ठीके, वो in stocks में हम लोगों या पे shift होते वे देखने का आपे मिल सकता है, ठीके, तो influence बढ़ेंगे, तो थोड़ा बहुत तेजी है, आपे आ जाती है, ठीके, तो इससे हम लोगों ने as a investment के इसाब से decisions नहीं लेने होते है, ठीके, बट और अल अगर देखा गे, तो एक अच्छा माहूल बनते वे लिखने को मिल जाता है, तो ठीक है दोस्तों, जितने important points है, सारे आपे cover कर लिए, वीडियो अलफुल लगागो, तो चाहो तो like and share कर सकते हैं, मिलते नेक्स टूड़े हैं, तब तक के लिए, बब बाई